अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Sami Jokes and kitchen. तो आज मैं आपके साथ coffee की रेसिपी शेयर करना चाहती हूँ। वैसे ही coffee हम बनाएंगे जैसे हम बाहर coffee शॉप में जाकर coffee पीते हैं वैसे ही। वैसे सर्दियों का मौसम चल रहा है तो जाहिर सी बात है कि अभी गर्मा गर्म coffee या तो फिर मसाले वाली चाय ज़्यादा पसंद होती है। अभी ही मैं बाहर गई थी शॉपिंग में, बहुत ही सर्दी थी। वैसे भी लंदन में बहुत सर्दी होती है। मेरी उंगलियां देखो काफ़ी सूज गई है, सूजन सी हो जाती है, यहाँ तक कि हाथ में कुछ फील भी नहीं कर पा रही हूँ। इसीलिए मुझे याद आया कि चलो हम coffee बनाएं और पीते हैं। तो coffee बनाने के लिए मैंने two teaspoon coffee, two teaspoon sugar और थ्री टीस्पून मैंने गुनगुना सा पानी ले लिया है। तो पहले हम ले लेंगे एक बाउल, बाउल में जाएगी शुगर, इसमें जाएगी ऐड करेंगे हम coffee और गुनगुना सा पानी ऐड कर देंगे हम। अब इसको हम इलेक्ट्रिक हैंड मशीन से मिक्स करेंगे। पहले मैं स्लो पे रखूँगी, स्लो स्लो चलाऊँगी मैं। इसको हम हाथ से भी कर सकते हैं, अगर हैंड मशीन ना हो तो हाथ से भी कर सकते हैं, पर हाथ से थोड़ा टाइम हमें ज़्यादा लगेगा इसको फेंटने के लिए। इसको बहुत ही गाढ़ा होने तक फेंकना है। अब मैं मशीन की स्पीड अब मैं बढ़ा दूँगी। मैंने मशीन की स्पीड कर दी है ज़्यादा। ये देखिए इसका कलर अब चेंज हो रहा है। बस हमें इसी तरह करना है। हमें इसको गाढ़ा करने के लिए कम से कम दो या तीन मिनट लगते हैं इलेक्ट्रिक हैंड मशीन से। अगर आप हाथ से करोगे तो कम से कम सिक्स या सेवन एट मिनट लग जाए। ये coffee मैं इसलिए ज़्यादा बना रही हूँ कि मैं इसको स्टोर कर लूँगी। अभी तो सिर्फ मैं और मेरा बेटा ही पियेंगे। ये देखिए हमारी coffee एकदम बिल्कुल रेडी हो चुकी है। हम इसको चेक करेंगे कि नीचे गिरता है कि नहीं। ये देखिए नीचे नहीं गिरता, तो ये बिल्कुल डन है। तो अभी इसको हम निकाल लेंगे स्टोर करने के लिए। हालांकि हम लोग बाहर गए थे शॉपिंग में, वहाँ पर इतनी सर्दी लगी थी कि हमें पहले तो यही मन हुआ कि हम coffee शॉप चले जाएं। उधर गए भी पर इतना रश था उधर के फिर सोचा कि नहीं अब घर जाके ही पीते हैं। फिर सोचा कि चलो वीडियो भी बना लेते हैं। मैं इसको ग्लास के जार में स्टोर करके रख दूँगी और जितनी अभी चाहिए इतनी थोड़ी सी अभी बना लेंगे दो कप और दूसरे में स्टोर कर लूँगी। आप भी इसको इस तरह स्टोर कर सकते हैं वन या टू वीक के लिए। फिर जब कभी मन करे तब वन या टू स्पून आपकी मर्ज़ी के हिसाब से आप दूध गर्म करिए और फिर coffee बना के पी सकते हैं आप। सॉरी, मुझे इतनी सर्दी लग गई है कि मैं ठीक तरह से बोल भी नहीं पा रही हूँ। मेरी आवाज़ भी जैसे अंदर से कांप रही है। मैंने एक तरफ मिल्क भी हीट पे रख दिया था, वो मसाला अच्छे से गर्म भी हो चुका है। हम इस तरह करेंगे ताकि इसको भी झाग आ जाए। इसको उबाल लेंगे, फिर इसको स्लो कर देंगे, फिर अंदर ही अंदर इसको फेंट लेंगे ताकि इसको भी अच्छे से झाग आ जाए coffee की तरह।
coffee शॉप में बस इसी तरह वो लोग भी करते हैं, फिर इस तरह हमें देते हैं तो हमें बहुत ही नाइस लगता है और वो एक्सपेंसिव भी पड़ती है अपन। ये मेरे बच्चे के लिए इसका कप बना रही हूँ, इसको ज़्यादा ठीक coffee चाहिए, इसको एकदम गाढ़ी सी चाहिए कि नहीं, मुझे गाढ़ी, उसको मिल्क कम और coffee ज़्यादा चाहिए। और हॉट मिल्क को हम थोड़ा ऊपर से डालेंगे, यानी थोड़ी ऊंचाई से, लाइक इस तरह। ये देखो कितनी खूबसूरत लग रही है। इस तरह थोड़ा थोड़ा अंदर से हिलाएंगे ताकि वो झाग अंदर बैठे और फिर वापस हम थोड़ा मिल्क और थोड़ा थोड़ा मिल्क ऐड करेंगे। सर्दियों के मौसम में वैसे भी गर्मा गर्म coffee और मसाला टी बहुत ही नाइस लगते हैं, पता नहीं क्यों, पर फिर भी इससे थोड़ी फ्रेश तो हो जाता है बंदा। वैसे भी विंटर के टाइम पर चाय और coffee की ज़्यादा डिमांड होती है।
ज़ाहिर सी बात है, ये चीज़ गर्मा गर्म जब बॉडी में जाती है तो बॉडी हमारी एक अलग सी एनर्जी फील करती है। ये मैं अपने लिए बना रही हूँ तो मैं अपने लिए थोड़ी सी थिन बनाऊँगी, ज़्यादा ठीक नहीं रखूँगी मैं। आप भी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और जो कोई भी मेरी वीडियो देख रहा है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सपोर्ट करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप मुझे प्लीज़ लाइक्स भी कर दें। इसको भी हम अच्छे से हिला देंगे, अच्छे से सब मिक्स हो जाए उसके बाद फिर से थोड़ा सा दूध ऐड कर देंगे। ये देखिए हमारी coffee बहुत ही अच्छे से बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम ऊपर से भी थोड़ी सी और coffee ऐड कर देंगे ताकि ऊपर और भी बढ़िया सा झाग लगे। और हम इसको ही ऊपर ऊपर से मिक्स करेंगे ताकि वो दिखने में अच्छी लगे। इसका लुक्स बहुत ही नाइस लगता है। हम ऊपर ऊपर से ही इसको मिक्स करेंगे, ज़्यादा अंदर तक नहीं करेंगे। अब इस coffee को चाहे आप अपने हिसाब से, अपनी मनपसंद से आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। लाइक आप coffee छिड़क सकते हैं, फिर आप शुगर भी डस्ट कर सकते हैं। इस पर आप चाहे तो वाइपिंग क्रीम भी यूज कर सकते हैं, ऊपर से वाइपिंग क्रीम डालते वो भी मज़े की लगती है। फिर कुछ लोग चॉकलेट चिप्स भी ऐड करते हैं। आप चॉकलेट सॉस भी डाल सकते हो, लाइक डिज़ाइन ऑफ जलेबी। ये मैं इसको अच्छा लुक्स देने के लिए थोड़ी सी coffee छिड़क रही हूँ ऊपर से। सॉरी, मुझे coffee ऊपर इस तरह अच्छी नहीं लगती तो मैं अंदर मिक्स कर रही हूँ। वो तो आपको सिर्फ दिखाने के लिए कि वो लुक्स में अच्छी लगती है, मैं अंदर मिक्स कर लूँगी। चलिए तो आप सब भी हमारे साथ coffee पीने के लिए आ जाइए। Coffee with Sami Jokes and kitchen. तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।